नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नीज में आपका स्वागत है खब्रोक्योर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में MBBS की सीटे हुई 1390 चक्रवाद बिपार चॉय ने बिहार में रोकी मौनसून की चार बिहार के सभी विश्यों विद्यालियों में होगा एक सलेबस बिहार बोट ने जारी किया इंटर का डमी रेजिस्ट्रेशन कार्ड CSK ने MS धोनी को लेकर किया ट्वीट इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों के और वस्तार से बिहार के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में MBBS की सीटे हुई 1390 बीते दिन मंगलवार को नेशनल मेडिकल कमिशन के द्वारा बिहार के 11 नए सरकारी मेडिकल कॉलेजों अस्पताल पूर्णिया में 17 से 100 MBBS सीटों पर नमांकन के अनुमती दे दी गई है इसके साथ ये बिहार के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में कुल 1390 MBBS सीटों पर अभियर्थियों का नमांकन लिया जाएगा मालुम हो कि बिहार सरकार के ओर से सैचनिक 17,2023 में 100 MBBS सीटों पर नमांकन को लेकर नेशनल मेडिकल कमिशन को अंडर्टेकिंग दे दी गई थी मालुम हो कि राजे के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में कुल 1170 सीटे हैं ऐसे में अगर सरकारी और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में कुल 2560 सीटों पर अभियर्थियों का नमांकन लिया जाएगा नीट रिजल 2023 चारी बिहार के इतने चात्र हुए सफल नेशनल टेस्टिंग अजनसी यानि की NTA के दोरा मेडिकल प्रवेश परिक्षा नीट यूजी 2023 का डिजल्ट जारी कर दिया गया है जिसमें बिहार के कुल 24,916 चींडस के दोरा सफलता प्राप्त की गई है आपके जानकारी के लिए बिहार के इस परिक्षा के लिए बिहार से कुल 1,617,167 चींडस के दोरा आविधन किया गया था जिसमें से 58,668 स्टुरेंट्स ने परिक्षा में भाग लिया था और इन में 55,709 स्टुरेंट्स सफल हुए थे बतादिक इस परिक्षा में बिहार के ससांग कुमार को 720 में से 715 अंग के साथ ओल इंडिया में चौदवा रैंक मिला है वहीं कतिहार के ससांग सनग को 20 वा रैंक मिला है चकरवाद बेपार जोयने बिहार में रोकी मौनसुन की चाल बिहार में दक्षिन पश्चिम मौनसुन की चाल को अडब सागर में सक्रिय सक्तिसाली तुफान बिपार जोयने रोक दिया है क्योंकि वह करिंट कमजोर पर रहा है जो मौनसून को आगे बढ़ाने के लिए जरूरी होता है ऐसे में पिछले 48 घंटे से मौनसून पूर्णिया, कसंगंज और कतिहार में ही ठेड़ा हुआ है अलाकि भारतिय मौसम विज्ञान विभाग के नुसार मौनसून आगामी 3-4 दिनों में आगे बरसकता है वही मौनसून के टहरने के कारण बिहार के पुर्वी इलाके में कुछ जगों पर लोगों को गर्मी की मार जहननी पर सकती है खास तोर पर दक्षनी पश्मी बिहार में लू चलने के आसार है इसके साथ ही मौसम विज्ञानियों के मुताबिक पछले दिनों मौनसून की स्तक्रिता से हवा में आई नमी से थंडर स्टॉन की गतिवी दियां एक बार फिर से जोर पकर सकती है विशेश रूप से मध्य और उत्री बिहार के अधिकतर हिस्सों में पुरवया के मिलने से में गर्जन और ठंका की भी आशंका जताई गई है गर्मी के छुट्टी को लेकर रेलवे ने तीन जोरी ट्रेनों को लेकर लिया ये नर्नै मध्य जन संपर्क अधिकारी विरंद्र कुमार के दोरा दी गई जानकारी के नुसार यात्रियों के शुवधा को ध्यान में रखते वे रेलवे की ओर से गर्मी की छुट्टी के दोराँ चलाई गई तीन जोरी समर स्पेशल ट्रेनों के परिचारन अवधी में विस्थार कर दिया गया है अब 19 जुन से 20 जून तक प्रतेख शोंबार और शुक्रवार को भी चलेगी इसके लावा गाली संख्या 032-56 अनन्विहार 15 स्पेशल ट्रेन अब 19 जुन से 30 जुन तक प्रतेक शोमवार और शुक्रवार को भी चलेगी अनन्द विहार गया स्पेशल ट्रेन 17 जुन से 1 जुलाई तक प्रतेक शनिवार मंगलवार और गुरुवार को चलेगी बिहार बोर्टे जारी किया इंटर काड डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड अगर आपी वर्ष 2024 में बिहार बोर्ट इंटर परिच्छा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए हैं बता दे कि बिहार विद्याले परिच्छा समीती के दोरा तो 2024 में होने वाले इंटर परिच्छा की टमी रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी कर दिया गया है ऐसे में विद्यार्थियों को अगर अपने टमी रजिस्ट्रेशन कार्ड में किसी प्रकार की कोई तुरूटी मिलती है तो वा 16 जून तक इसमें सुधार कर सकते हैं मालम हो कि तुरूटी में सुधार करने के लिए बोर्ड की ओर से संबंधिस संस्थान के सक्षकों को आवश्यक दस्ता नर्देश दे दिया गया है इसके साथ ही बोर्ड की ओर से विद्यार्थियों के रजिस्टर्ड मोवाइल नंबर पर इस बारी में मैसेज भेज जानकारी भी दे पर इसके लिए तैयारी भी की जा चुकी है मालूम हो कि इस संबंध में बिहार की राजधानी पटना असत राजभवन के सभागार में कई विश्विद्यालियों के साथ बैठक भी की गई इस बारे में वीके सी यू के छात्र कल्यान अध्यक्ष सह हिंदी के विशय के मोदन किया जाएगा और फिर विश्विद्यालियों के लिए घोशित कर दिये जाएंगे मालूम हो कि इसका मक्स अध्यार के पिछले सत्रों को पट्री पर प्रतेग सिमस्टर में लाना है शुषान सिंग राजपूत की पुर्ने तिथी पर इन सितारों ने उन्हीं किया याद बिहार के लाल और बॉलिवोर्ड के स्टार सुसान सिंग राजपूत ने आज ही के दिन वर्स 2020 में दुनिया को अलविदा कहा था ऐसे में आज भी कई सितारे ऐसे हैं जो उनके साथ बिताए गए पलो को याद करते रहते हैं इन्ही सितारों में एक सितारे विक्रमजीत विर्क हैं जिन्होंने कई भाशाओं के फिल्मों में काम किया है और साथ ही वे सुसान सिंग राजपूत के अच्छे दोस भी थे पतादे कि विक्रमजीत विर्क के द्वारा उर्मला कोडी से हुई बाचीत में एक सवाल का जवाब देते वे उन्होंने सुसान सिंग राजपूत के साथ बताई गैस 7 दिनों को लेकर एक बात बताई उन्होंने कहा कि हमने मकना-गाना इस्राइल में सूट किया था और मैं डृृइब की सुटिंग के दोरान बहुत अच्छे दोस्त पने थे सुटिंग अजराइल में 6-7 दिनों तक चली थी वो मेरे करियर का अब तक सबसे बेस्ट अनुभव था जो गाने में हमने जिन्दगी दिखाई थी उसे अस्टर में हमने जिया है हर पल को उन्जोई किया है वजह सुटिंग में वैसा लाइफ और मोहल कभी नहीं मिला वहीं दूसरी तरफ रिया चक्रवर्ती के दोरा भी एक अंसीन वीडियो शेयर कर सुसान सिंग राजपूत को याद किया गया है जिस पर यूजर्स भदे कमेंट्स का रिया को जम कर ट्रॉल कर रहे हैं इस बार राजधानी में नहीं होगा जल जमाव बिहार के राजधानी पटना में मौनसून के दोरां जल जमाव न हो इसके लिए आज पटना के जिलादिकारी डौक्टर चंदर του सेखर शिंग और नगरनेगम के अदिकारियों के दोरा व्यबिन संप हाूस का नडगशन किया गया वहीं नडगशन के बाद डौक्टर चंदर शेखर के दोरा कहा गया कि राजधानी में चल जमाव ना हो इसके लिए पूरी तयारियां की जा रही है नगर निगम और बुड़कों की एक टीम बनाई गई है जो राजधानी में मौजूद 9 से 10 बड़े-बड़े नालो का नरिक्षन करेंगे इसके लावा जिला प्रशासन की भी टीम बनाई गई है उन्होंने बताया कि पतादिकारि पर इस दिन से गाई घार तक दोरेगी गारियां 20 जून तक जेपी गंगा पत पर गाई घार के समीब सूपर स्ट्रॉक्चर बनाने के लिए लगे लांचर का उतारने का काम पूरा हो जाएगा और फिर इसके बाद 25 मिटर की दूरी पर बचे हुए एक स्पैन पर गाई घा पर तक सूपर स्ट्रॉक्चर तयार किया जाएगा और साथ ही वहां उतरने के लिए अप्रोच रोड भी बनाया जाएगा बता दे कि जानकारों के दौरा दीके जानकारी के नुसार 15 जुलाई तक फिनिसिंग कारे संपन हो जाएगा और फिर उसे वहानों के परिचारन के लिए चालू कर दिया जाएगा मालूम हो कि इसके चालू हो जाने से लोगों को दिग्घा से गाएगार तक जाने में केवल 20-25 मिनट लगेंगे इसके साथ ही लोगों को अशोक राजपत में होने वाले जाम की समस्या से भी छुटकारा मिलेगी सैंबो चैंपियर्शिप के खिलारियों को तेरश्वी ने किया सम्मानित 5-11 जून 2023 सकजाकस्तान के अस्थान में आयोजित एहुए एशियन सैंबो प्रतियोगिता में बिहार के 5 खिलारी जिन्होंने भारत तीम का हिसाब बन कर रजट और तीन काशिपदक प्राप्त कर र खिलारियों को हर संभव मदद दी जाए और यहाँ भी ध्यान रखा जाए कि इन्हें किसी भी प्रकार की कोई कमी ना हो आपकी जानकारी के बता दे कि यह सभी खिलारी बिहार 12 जून को पहुँचे जहां उनका स्वागत राज्य खेल प्राधिकरन के महानिदेश प्रविं बताया गया कि पार्टी की ओर से आगामी 18 जून को बिहार के राधारी पठना में राश्ट्री कारिकारनी समीती की बैठक आयुजित की जाने वाली है जिसमें वर्तमान घटना क्रम पर चर्चा की जाएगी और साथ ही आगे की रणीती भी तयार की जाएगी मालुमों कि ब ध्यक्षता में आयुजित की जाएगी आपकी जानकारी के लिए बता दे कि बीते दिन संतोष शुमन के द्वारा इस्तफा दिये जाने के बाद मीदिया से बातचीत करते वे यह बताया गया कि जेडियू हम पार्टी को खुद में विलाय करवाना चाहती थी ऐसे में पार् नितीश काबिनेट का विस्तार किया जाएगा बता दे काबिनेट के विस्तार की तारीख पक्की कर दी गई है जिसके अंतरगत 16 जून को काबिनेट का विस्तार होने वाला है इसके लिए राजभवन के सिभागार में तयारियां भी शुरू कर दी गई है मालुमों कि नए मंत्रियों को सपत दिलाने का समय सुभर सारे दस का तै किया गया है वहीं मीडिया में चल रही खबरों के नुसार ऐसा कहा जा रहा है कि संतोस सुमन की जगा सोन वर्षा से विधायक रतने सदा को मंत्री बनाया जा सकता है नितीश कुमार पर बरसे जीतर नाम मांची बिहार के पुर्व मुख्य मंत्री जीतर नाम मांची के बेटे संतोस शुमन के दौरा नितीश काबिनेट के मंत्री पतस तफ़ा देने के बाद अब उनका और बिहार के मुख्य मंत्री नितीश कुमार का रह बिलकुल अलग हो कि मुझे उस पद से हटा दिया गया था नितीश कुमार ने मेरे साथ उस समय जो किया वह बिलकुल गलत था मैं मुख्यमंत्री था इसनाती मैं संगठन का नेता था कोई भी बैठक बुलाने का अधिकार था मैंने 19 फरवरी 2015 को बैठक बुलाई थी लेकिन अचानक नितीश कुमार ने सरदियादव को मिला कर हमें मुख्यमंत्री पद को लेकर हटाने की पूरी कोशिश की गई और नितीश कुमार ने 13 फरवरी को गैर कानूनी तरीके से बैठक बुला ली मुझे एक कुर्सी छोड़ने के लिए मजबूर किया गया अगर मेरे में मुख्यमंत्री बनने का लाजा होता तो मैं सफ़ा सौपने के बदले बिहार विधान सभा को भंग कर देता CSK ने MS धोनी को लेकर किया टूइट चन्नाई सूपर किंग्स के द्वारा अपने आधिकारी ट्विटर हैंडल पर अपने कपतान महिंदर सिंग धोनी को लेकर एक वीडियो पोस्ट किया गया है कि क्या धोनी रिटायर हो रहे हैं? क्या वा किसे निर्णे पर पहुँच के हैं? क्या वा आईपियल का आखरी सीजन खेल चुके हैं? इस तरह के कई सवाल है जो पोस्ट पर फैंस के द्वारा पूछे के हैं बता दे कि पोस्ट किये गया इस वीडियो में CSK के द्वारा कैप्सन में लिखा गया है कि ओख कप्तान मेरे कप्तान 37 सेकंड के वीडियो में धोनी सीडियो से पवेलियन की और भागते नज़र आ रहे हैं और साथ ही उस पर 2023 के आईपियल सीजन के उनके पलो की कई तस्वीरों को सूपर इंपोस किया गया है मालू हो किस वीडियो में धोनी को अकेले दिखाए गया है जिससे उनके फ्रैंस या सोचने पर मजबूर हो गया है कि आईपियल से लिजन की सेवा निव्रती का संकेत है जानिया बिहार में क्या है पेट्रॉल डीजल करेट बिहार में आज यानी बुद्वार को पेट्रॉल डीजल करेट जारी किये गया है इसके बाद राजधानी पत्ना में आज पेट्रॉल 107.24 रूपे और डीजल 94.64 रूपे प्रती लीटर में मिल रहा है बिहार में पेट्रॉल करेट सबसारा किसन गंच में है जहां पेट्रॉल 109.64 रूपे प्रती लीटर और डीजल 96.23 रूपे प्रती लीटर की दर्से मिल रहा है बीत दिन मदरे पूछे का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोग नंब प्रतॉतक्षरमार सुसान सिंग राजपूत की पुनितिधी पड़ आप क्या कहना चाहेंगे हमें प्रतॉतक्षरमार पूछेمार आज के लिए इतना ही बिहार के तेमाम खब्रों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहार दी नियूज और साथे अगर आप यूटू से देख रहें चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देखे तो पेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद